देखिए, वहीं कनीना में भयानक स्कूल बस हादसे में छह मासूम बच्चों ने अपनी जान गंवा दी। दरअसल हादसे के बाद नींद से जागी परिवहन विभाग ने आदेश जारी किया और ये कहा कि पूरे प्रदेश में Haryana के स्कूल के वाहनों का फिटनेस की जांच करवाने के आदेश दिए गए हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर ये आदेश पहले दिए जाते तो आज ये हादसा ना हुआ होता।
कनीना सड़क हादसे में छह मासूमों की जान जाने के बाद परिवहन विभाग जो है वो नींद से जाग चुका है। परिवहन विभाग ने पूरे प्रदेश में सभी वाहनों की फिटनेस जांच के आदेश दे दिए हैं। अगर पहले ही इस तरह के आदेश परिवहन विभाग देता तो आज छह मासूमों की जान जो है वो ना जाती। प्रदेश में आज यातायात पुलिस की ओर से सभी बसों को लेकर जो है चेकिंग अभियान जो है वो चलाया जा रहा है। साथ ही साथ फिटनेस जांच भी जो है वो उसकी की जा रही है। तमाम डॉक्यूमेंट्स जो है वो ट्रैफिक पुलिस की ओर से जांचे जा रहे हैं। जब Haryana के परिवहन मंत्री ने अपना चार्ज संभाला था तो उस उस वक्त जो है इस तरीके की जांच जो है वो करवानी चाहिए थी। हालांकि हादसे के बाद जो है वो परिवहन विभाग की नींद जो है वो कहीं ना कहीं टूट गई है। शिक्षा विभाग की ओर से भी आज वाहन सुरक्षा नीति को लेकर प्रदेश के तमाम जिला शिक्षा अधिकारी, जिला मौलिक शिक्षा अधिकारी और सभी शिक्षा खंड अधिकारियों के साथ शिक्षा विभाग आज एक बड़ी बैठक करने जा रहा है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ये बैठक होगी। बैठक जो है वो शिक्षा विभाग के अतिरिक्त मुख्य मुख्य सचिव की अध्यक्षता में जो है वो की जाएगी। तमाम गाइडलाइंस को लेकर इसके अंदर बैठक में चर्चा जो है वो की जाएगी। सवाल यही उठता है कि अगर पहले ही इस मामले में सख्ती बरती बरती जाती तो आज इस तरह का हादसा जो है वो पेश ना आता। हालांकि इस मामले में सरकार की ओर से उच्च स्तरीय जांच के आदेश भी दे दिए गए हैं और सरकार का यही दावा है कि जो मासूमों की जान गई है उसके परिवार को उचित मुआवजा दिया जाएगा। इसके साथ साथ जो इस मामले में घायल हुए हैं उनका खर्च जो है सरकार की ओर से वहन किया जाएगा और दोषियों को किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा। इस मामले में Haryana के चीफ सेक्रेटरी की ओर से वहां के डीसी से रिपोर्ट भी जो है वो तलब कर ली गई है। रिपोर्ट आने के बाद जो है सरकार की ओर से इस पर बड़ा एक्शन जो है वो लेने की बात जो है वो कही गई है। वहां हादसे के बाद आज उस इलाके के स्कूल जो है वो दो दिन के लिए बंद रहेंगे। तो बड़ा सवाल यही है कि जिस तरीके से परिवहन मंत्री ने जब चार्ज संभाला था तो उसी वक्त परिवहन विभाग की मीटिंग बुलाकर इस तरीके के दिशा निर्देश जो है वो दे दिए जाते तो आज इस तरीके का हादसा जो है वो पेश ना आता। लेकिन जिस तरीके से लीपा पोती की जाती है। हर बार अगर इस तरीके हादसे होते हैं तो लीपा पोती करके जो है मीटिंगें लेकर जो है वो खाना पूर्ति की जाती है। अगर आगे भी इस तरीके की मीटिंगें जो है समय समय पर नहीं हुई तो इस तरीके के हादसे जो है वो आम हो जाएंगे। तो ऐसे में अब इस मामले में सरकार को जो है सख्ती कहीं ना कहीं बरतनी चाहिए। चंडीगढ़ से वीडियो जर्नलिस्ट जतिन के साथ साहिल रुखाया, India News.